चाती हूँ कि कौन सा ट्रेटियों और कौन सा रेटिनोल आपके लिए बेस्ट रहता है तो जैन दोस्तों स्वागत आप सभी का आज की वीडियो में और आज की वीडियो एक रिवीव वीडियो होने वाली है क्योंकि आपके कॉमेंट्स के आधार पर ही मैं जातर वीडियो आपके साथ शेयर करती हूँ और आप सबने फिर उसके रेटिनोल अच्छा रहेगा, कौन सा हमें लगाना चाहिए वगरा वगरा तो आज मैं थोड़ा से इसके बारे बात करना चाहती हूँ कि कौन सा ट्रेटिनोंग और कौन सा रेटिनोल आपके लिए बेस्ट रहता है तो आज जो मैं रिव्यू आपको देने वाली हूँ वो है फोक्स टेल का रेटिनोल नाइट सिरम वाइटालिटी है तो वाइटालिटी भी पड़े वाइटालिटी के साथ लिख्94 है रिजन ये हे का वाइटालिटी को टाइबर बाइवन गेट वन भी हो जाता है तो इसमें बुराई कुछ नहीं है हमारी एक वैनिटी में रखा हुआ है जब एक प्रोड़क्ट खतम होगा तो दुब दुबार उसको इसको इस्तिमाल कर लेंगे तो यह इसमें इन्होंने दिया हुआ है कि यह सभी स्किन टाइप्स के लिए सूटेबल है इसमें 0.15% रेटिनोल, विटाइन, एन कोकम बटर ओके गाईज, एक चीज़ का दियान रखेगा जब भी हम ट्रेटिनो एंड क्रीम की बात करते यह फार्मेसी क्रीम है और इसको हम थोड़ा सा फार्मेसी में नहीं लेंगे बट हम इसको कॉस्मेटिक प्रोड़क्ट में ज़्यादा में काउंट करूँ रीजन यह है कि जो फार्मेसी की ट्रेटिनो एंड क्रीम होती है इसको डर्मटोलोजिस्ट अपनी प्रेस्क्रिप्शन पर लिख के देते हैं तब ही आप यूज कर सकते हैं क्योंकि बहुत सारे यह डिजनोसिस के बाद ही डॉक्टर जिन नतीजे पर पहुँचते हैं कि आपको यह यूज करने चाहिए यह अच्छी बात होती है अगर ऐसा कुछ लिखा हुआ है तो हमें थोड़ा सबर आ जाता है कि ठीक है भाई डर्मटोलोजिकली टेस्टेट है तो हम यूज कर सकते है कि साइड इफेट्स के चांसिस बहुत काम हो जाते बट रेटिनोल को हलके में मत लीजेगा कभी भी क्योंकि आप सोचे कि ठीक है कॉस्मेटिक प्रोड़क्ट है तो भाई यह सारा मैं निकाल के पूरे भर भर के लगाऊ जी नहीं इसका भी सेम फॉर्मिला वही रेता है मैं दुबारा बताना चाहूंगी अगर आपने मेरी पुरानी वीडियोज मिस कर दी है तो आपको पहले मौस्टराइजर लगाना होता है उसके बाद रेटिनोल बिलकुल इतना सा डाल के दाने के बराबर और फिर दुबारा मौस्टराइजर लगाना पड़ता है अगर ये टेकनिक अपना होगे ना पेटिनोल कभी आपको दुखी नहीं करेगा आपकी स्कीन खराब नहीं करेगा लेकिन आप सोचे कि ये कॉस्मेटिक प्रोड़क है तो जैसे आप अन्य मौस्टराइजर ये क्रीम्स यूज करते हैं इसको भरके लगा ले और रात और रात चेहरे पर कोई गोरापन ये रात और रात जुरिया चले जाएं तो तो ऐसा कुछ नहीं होता है रात और रात तो कुछ भी ऐसा कोई चमतकार नहीं होने वाला है कि ऐसा फूक मारी और बस चेरा बिल्कुल चेंज हो गया ठीक है न वो सिर्फ के तरह दंत कताओं में या फिर जो मनोहर कहानी होती है उसी में दिखाया जा सकता है बट अगर हम स्किन केर की बात करें या हम कॉस्मेटोलोजी की बात करें सबर की जरुवत होती है उसके लिए तो अच्छा प्रोड़क्टे को मैंने मंगाया था मैं इसकी पहले पैकेजिंग की बात करूँ यहां पर एक स्टोपर दिया गया है जो मुझे बहुत अच्छा लगा रीजन यह कि अगर आप कहीं भी ट्राइवल वगेरा कर रहे हैं और आपको लगता है कि हमारे करके इस तरीके से आप अच्छे से और फिम पंप करना हूँ मैं इसको पंप किया थी आप यकीन नहीं मानेंगे 15-20 के बार मैंने फिर इसको गिनना शुरू कर दिया था तो मैंने कम से कम इसको 100 बार पंप किया है तब जाके वो प्रोड़क्ट बाहर आया था तो अभी तो आप ध्यान दीजिएगा बहुत हलके से ऐसे आप जब आप शुरूआत कर रहे हैं हरेटनोल यूज करने की देखिए इतना प्रोड़क्ट आपको निकालना होता है अब अपने चेहरे पर अच्छे से मौश्राइजर लगा लिया तो आपको क्या करना होता है इसी पेसे गर्दन पर भी क्योंकि ये पार्ट हमारा बहुत जल्दी जुरिया आती है तो ये सारी चीज़े आप कर सकते बट पहले मौश्राइजर अप्लाई कीजिएगा और बड़े अच्छे तरीके से आपको अप्लाई करना है और मैं नहीं कहूंगी कि आप थोड़े लोकल क्वा इसको अप्लाई करने के पाद इसको आप मसाज नहीं करेंगे आपको हलके हलके बस इसको ज़स्व करना होता है इसको दुबारा से मौश्राइजर आप अप्लाई कर लेंगे अब पैकेजिंग पे उन्होंने यह भी दिया हुआ है उसको यूस कैसे करना है बहुत अच्छी बात है होना चाहिए सारी डीडियल हाउ तो यूज लिखावास पे अप्लाई वन तो टू पंप्स टू फेस एंड नेक मैं एक दो पंप की सालन ही दूंगी आपको जितना मैंने बताया अगर उतने से शुरुवात करेंगे अगर आप बिकिनर है तो हफते में एक बार भी यूज कर सकते हो क्योंकि ये आठ नो महीने में ही असर दिखाती है और अगर थोड़ी सी बेरेबल है आपको लगता है यहां बरदाश कर लेगी तो हफते में दो बार आप इस कस्तिमाल कर सकते है और आपको लगे कि अब आपकी स्किन जो है इसके लिए बिल्कुल रेडी है इस प्रोड़क्ट के लिए तो आप इसको थोड़ा सा बढ़ा सकते है बट मैं यही कहूंगी दो हफते में दो बार बहुत होता है ठीक है न उतना ही अपलाई कीजिए जलबाजी के चकर में क्या होता ना सकिन डैमेज होती है और सकिन डैमेज होने के बाद महीनों लेती है रेपेर होने में यह मैंने अपनी सकिन के साथ देखा हुआ है इसलिए मैं बहुत डरती हूं इन चीजों से कस्टमर्स के लिए वो ऐड़न करें 30 ml की कॉंटिटी है और यह महीनों चलेगा मुझा लग रहा है आपके पास अच्छा इसमें यह भी लिखा हुआ है कि एक पैस्टेस आपको ज़रूर करना और मैं हमेशा करती हूँ एक चीज़ और इन उसमें लिखी हुई है या फिर उन्हें वाइटेमिन सी इवन मना किया हुआ है ठीके न महला बहुत सारी चीज़े मना कर देते हैं क्योंकि यह अकेला प्रोड़क्ट बहुत ज़ादा मैंने बताया ना डर्मेटोलोजिस इसको लिख के देते हैं बट ओविजली अगर सभी कंपनीज रेटिनोल बना स्टार्ट कर रही हैं तो फिर भी आपको बहुत ज़्यादा जरूरत पढ़ती है तो प्राइस के बार में मैं बात कर रही थी गाइस के प्राइस है 599 यानि अल्मोस्ट 600 रुपे का यह आपको पढ़ जाएगा बट मैंने यह जो सेल में से लिया तो मुझे आइधिंग 524 या इतने का इधिंग यह मुझे पढ़ा था और यह क्योंकि महीनों चलेगा तो 600 रुपे मुझे कोई बुरे नहीं लगए पे करते हुए तो यह पूरा रिज्यू था आप मैं बात करना चाहूंगी कि जब मैंने इसको अप्लाई किया तो मुझे मेरी स्किन पर कैसा लगा गाइस, अफकोर्ण जो मैं आपको बताती हूं तो यह प्रोसीजर मैंने किया था, मैंने पहले मौश्राइजर लगाया पहले फेस्वाश किया रात में मैंने मौश्राइजर अच्छी कॉंटिटी में अपलाई किया था, इन केस अगर आप इंट्रस्टेड हो जानने में, क्योंकि सर्दियान मेरी स्किन बहुत जाधे ड्राय है उसके बाद मैंने बहुत थोड़ा सा मॉउंट इसका लिया और काफी तो मैंने बताया ना मुझे स्ट्रगल करना पड़ा था इसको निकालने हैं तोड़ा सा अमाउंट लेकर मैंने वैसी इसको अच्छ से बिलकुल डिवाइट कर दिया अपनी पूरी स्किन पर देन मैंने अपलाई किया और फिर मैंने मौशुराइजर अपलाई किया तो मुझे अपनी फेस पर थोड़ा-थोड़ा सा इसपेशली चीप पर पर तिंग्लि ऐसे छोटी से से लगए खा कि हां कुछ आपको हलका सा तेंगलिंग सेंशेशन फील हो रहा है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आपके स्किन डैमेज रही है अगर यह आपको लगे कि यही जो हलका फुलका सा असर है बहुत जादा बर्निंग फिल हो रही है आपको तो भाई बिलकुल भी नहीं और जैसे के मैंने आप पैस्टेस कर लिया करो अगर पैस्टेस कर लेंगे तो किसी भी तरह की परिशानी से आप बस सकते हैं तो वह चीज़ आपको करने चाहिए तो मुझे मालूम था कि यह दो त दीजेगा, इसको मत अपलाई कीजेगा, मैं यही आपको सलद हूँगी, क्योंकि स्किन खराब करने से बेता रहे हम उस प्रोड़क को नहीं यूज करें, फिर रग दें उठाटें, ठीक है, क्योंकि जैसे कि मैंने का सबकी तो अचा, सबकी स्किन बिलकुल अलग होती है, एक बात और, अगर आपको लगता है कि आपकी स्किन पूरी रात इसको नहीं अपलाई करना चाती है, या फिर आपको इस तरह कुछ लग रहा है, तो आप इसको सिर्व स्किन पर एक या दो घंटे अपल जबादा जरूरी है अगर आप संस्क्रीन अप्लाई नहीं करें रेटिनोल के साथ, मैं बिल्कुल भी सला नहीं दूँगी कि आप से रेटिनोल इसक्माल करें, क्योंकि अकेला प्रोड़क्ट आपकी स्किन पर कोई कमाल नहीं दिखा पाएगा, हमेश्या आपका स्किन रेज क्योंकि जब आप अपने पैसों से कुछ मंगाते हैं तो आप honest review देते हैं, आप तो मैं खुद पर apply करूँ या फिर मेरे patients जो है वो अगर use कर रहे तो मैं आपके साथ share कर सकूँ, तो उम्मीद करती हूँ वीडियो आपके लिए useful रही होगी, अगर अच्छी लगी हो और आ चैनल को subscribe जरूर कर लीजेगा, bell icon को भी click कर लीजे ताकि हर notification आप तक बहुत सके, मैं मिलती हूँ आप सभी से next video में, तब तक लिए अपना खयाल रखे, स्वस्त रहिए, वैस्त रहिए, मस्त रहिए, जबरदस्त रहिए, be healthy, be holistic, जेहिए